हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम चैप्टर फाइव प्रारंभिक आकारों को समझना प्रश्नावली 5.4 से क्वेश्चन नंबर सिक्स और सेवन सोल्व करेंगे। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, लिखा है निम्न दो कोणों में से किस कोण का माप बड़ा है, पहले आकलन कीजिए और फिर मापन द्वारा पुष्टि कीजिए। तो इस क्वेश्चन में हमें ये दो कोण दिए गए हैं, कोण ए और कोण बी। तो पहले आकलन करके, मतलब पहले अनुमान द्वारा हमें बताना है कि इन दोनों में से कौन सा कोण बड़ा है और उसके बाद इन्हें मापना है। तो पहले अनुमान लगाएँगे। तो देखिए कोण ए की जो ये दो किरणें हैं, इनके बीच जो फासला है वो इतना है, ठीक है, कम है। तो यहाँ पर जो कोण बनेगा उसका माप क्या होगा, कम होगा। और जो कोण बी है, देखिए इन इसकी जो दो किरणें इनके बीच जो है फासला ज़्यादा है, तो यहाँ जो कोण बनेगा उसका माप क्या होगा, बड़ा होगा, क्योंकि इन दो किरणों के बीच फासला ज़्यादा है और इस इन दो किरणों के बीच कम है। तो यहाँ जो कोण बनेगा इसका माप क्या होगा, बड़ा होगा। तो आकलन द्वारा हमने ये देखा कि कोण बी जो है बड़ा है कोण ए से। अब उन्होंने कहा है कि इसे मापना है, तो अब हम इसे डी से मापेंगे। अब देखिए जहाँ पर ये दोनों किरणें मिल रही हैं, यहाँ पर इस बिंदु के ऊपर जो है हम डी का ये जो ठीक बीच वाला बिंदु है वो इसके ऊपर रखेंगे और जो डी की ये जीरो वाली लाइन है उसको हम इन दोनों किरणों में से किसी भी एक किरण के ऊपर रख लेंगे। तो हम इस किरण के ऊपर रख रहे हैं। तो ये देखिए जीरो वाली लाइन मैंने इस किरण के ऊपर रख दी और वो जो बिंदु है वो भी डी का बीच का जो बिंदु है मैंने इसके ऊपर रख दिया। अब हमें ये देखना है कि ये जो दूसरी वाली किरण है ये किस तरफ जा रही है। तो उससे पहले आप ये देखिए कि जिस किरण के ऊपर आपने जीरो वाली लाइन रखी थी वो इस तरफ है, तो हम इसी तरफ से जो है गिनती देखेंगे, जीरो दस बीस। दूसरी तरफ से नहीं देखना है, डी के इसी तरफ से देखेंगे जिस तरफ ये वाली किरण है, ये इस तरफ है तो यहीं से जीरो दस बीस देखेंगे। तो अब अगर हम देखें तो यहाँ पे तो चालीस है, ये चालीस डिग्री की लाइन है। अब ये लाइन जो है चालीस डिग्री से आगे जा रही है, तो अब हम क्या करेंगे, पेंसिल से एक बार इसे बढ़ा के देख लेते हैं कि कहाँ तक जा रही है, तो हमें देखना आसान हो जाएगा। तो देखिए पेंसिल से मैंने इस किरण को आगे तक बढ़ा लिया। अब देखिए ये चालीस डिग्री है, चालीस के बाद अगली लाइन इकतालीस डिग्री, फिर बयालीस डिग्री और देखिए ये तीसरी लाइन की तरफ जा रही है ये किरण, तो मतलब तिरतालीस डिग्री। तो ये कोण तिरतालीस डिग्री का बन रहा है। अब हम कोण बी को मापेंगे। अब देखिए ये दोनों किरणें जो है यहाँ पर मिल रही हैं, तो इस बिंदु के ऊपर हम डी का ये बीच वाला बिंदु ठीक इसके ऊपर रखेंगे और डी की जो जीरो वाली लाइन है आप इन दोनों में से किसी भी किरण के ऊपर रख लीजिए। मैं इस किरण के ऊपर रख रही हूँ। तो देखिए डी का बीच वाला बिंदु मैंने इस बिंदु के ऊपर रखा और जो ये जीरो वाली लाइन है इस किरण के ऊपर मैंने रख दी।
तो अब हम देखेंगे कि ये जो दूसरी वाली किरण है ये किस तरफ जा रही है। उससे पहले हम ये देखेंगे कि जिस किरण के ऊपर हमने जीरो वाली लाइन रखी है, इस किरण के ऊपर रखी है, वो किस तरफ है, इस तरफ है। तो हम यहीं से जीरो दस बीस देखेंगे। डी की दूसरी तरफ से हमने जीरो दस बीस नहीं देखना है, इस तरफ से हमने गिनती देखनी है। तो हम इस तरफ से गिनती अगर देखें तो यहाँ पर तो पचास है, ठीक है। उसके बाद अगर मैं इस किरण को आगे तक बढ़ा दूँ तो ये इस लाइन तक जा रही है जो बीच वाली लाइन है, और ये कितने डिग्री की होती है, पचपन डिग्री की। देखिए ये पचास डिग्री है, उसके बाद इक्यावन, बावन, तिरपन, चौवन, पचपन, ये पचपन डिग्री की है। तो ये जो एंगल है कितने डिग्री का बन रहा है, ये जो कोण यहाँ बन रहा है ये पचपन डिग्री का। तो देखिए सिक्स्थ का आंसर आकलन करने पर, मतलब जब हमने अनुमान से देखा तो हमने जब आकलन किया तो देखा कि जो कोण बी है वो बड़ा है कोण ए से, ठीक है। उसके बाद जब हमने माप करा तो कोण ए का माप आया तैंतालीस डिग्री और कोण बी का माप आया पचपन डिग्री। तो कोण बी जो है बड़ा है कोण ए से। देखिए कोण बी पचपन डिग्री था और कोण ए क्या है तैंतालीस डिग्री, तो कोण बी बड़ा है कोण ए से। ये था सिक्स्थ क्वेश्चन। अब हम क्वेश्चन नंबर सेवन सोल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, न्यून कोण, अधिक कोण, समकोण या ऋजु कोण से रिक्त स्थानों को भरिए। तो इस क्वेश्चन में हमें कुछ रिक्त स्थान दिए गए हैं, हमें बताना है कि इनमें से किस रिक्त स्थान में न्यून कोण आएगा, अधिक कोण, समकोण या ऋजु कोण आएगा, ये हमें भरना है। तो देखिए क पार्ट दिया गया है, वह कोण जिसका माप एक समकोण के माप से कम है डैश होता है। देखिए एक समकोण किसके बराबर होता है, नब्बे डिग्री के बराबर होता है। तो वह कोण जिसका माप नब्बे डिग्री के माप से कम हो, मतलब जो कोण नब्बे डिग्री से कम हो वो कोण कौन सा होता है, न्यून कोण होता है, क्योंकि न्यून कोण कौन सा होता है जो नब्बे डिग्री से कम हो। तो यहाँ क्या आएगा, न्यून कोण। तो हमने यहाँ पे लिख दिया न्यून कोण। अब ख पार्ट देखिए, वह कोण जिसका माप एक समकोण के माप से अधिक हो डैश होता है। समकोण किसके बराबर होता है, नब्बे डिग्री के बराबर। तो वह कोण जो नब्बे डिग्री से अधिक हो क्या होता है, वो अधिक कोण होता है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, अधिक कोण। नेक्स्ट पार्ट है, वह कोण जिसका माप दो समकोणों के योग के बराबर है डैश होता है। एक समकोण नब्बे डिग्री के बराबर होता है। तो जब हम दो समकोणों को जोड़ रहे हैं, मतलब नब्बे जमा नब्बे, तो क्या आ रहा है, एक सौ अस्सी डिग्री आ रहा है। और एक सौ अस्सी डिग्री का कोण क्या होता है, ऋजु कोण। एक सौ अस्सी डिग्री के कोण को हम क्या कहते हैं, ऋजु कोण कहते हैं। तो दो समकोणों का जोड़ जो है किसके बराबर है, एक ऋजु कोण के बराबर। तो यहाँ क्या आएगा, ऋजु कोण। तो हमने यहाँ पे लिख दिया ऋजु कोण। अगला पार्ट देखिए, लिखा है यदि दो कोणों के मापों का योग समकोण के माप के बराबर है तो प्रत्येक कोण डैश होता है। समकोण मतलब नब्बे डिग्री। तो ये कहा गया है कि यदि दो कोणों का जोड़ नब्बे डिग्री है तो उन दोनों कोणों में से प्रत्येक कोण क्या होगा, अधिक कोण होगा, न्यून कोण होगा, ऋजु कोण होगा या समकोण, ये बताना है हमें।
तो देखिए दो कोणों का जोड़ 90 डिग्री है, मतलब समकोण के बराबर है। तो ये दोनों कोण कौन से होंगे? अब देखिए इन दो कोणों का जोड़ 90 डिग्री है तो इसका मतलब ये दोनों ही कोण क्या होंगे? 90 से कम होंगे। जब 90 से कम होंगे तभी तो इनका जोड़ 90 डिग्री आएगा ना। तो जो कोण 90 डिग्री से कम होते हैं वो क्या होते हैं? न्यून कोण होते हैं। तो मतलब दोनों ही कोण कौन से होंगे? न्यून कोण होंगे। जैसे कि मान लीजिए अगर इनमें से एक कोण 60 डिग्री है तो दूसरा क्या होगा? 30 डिग्री होगा। 60 जमा 30 बराबर 90 डिग्री आ रहा है। तो देखिए दोनों ही कोण 90 डिग्री से कम है, मतलब न्यून कोण है। तो हमारा आंसर क्या होगा कि प्रत्येक कोण जो है न्यून कोण होता है। तो यदि दो कोणों के मापों का योग समकोण के माप के बराबर है तो प्रत्येक कोण न्यून कोण होता है। अब अगला पार्ट देखिए, लिखा है कि यदि दो कोणों के मापों का योग एक ऋजु कोण के माप के बराबर है और यदि उन दोनों में से एक न्यून कोण है तो दूसरा डैश होना चाहिए। तो अब ऋजु कोण क्या होता है? 180 डिग्री। 180 डिग्री के कोण को हम क्या कहते हैं? ऋजु कोण कहते हैं। तो कहा गया है कि अगर दो कोणों का जोड़ 180 डिग्री है और उनमें से एक कोण न्यून कोण है तो दूसरा कोण कौन सा होगा? तो अब देखिए दो कोणों का जोड़ 180 डिग्री है और इन दोनों में से एक न्यून कोण है। न्यून कोण मतलब 90 डिग्री से कम है। 90 डिग्री से कम आप कोई सा भी कोण ले लीजिए, मान लीजिए आपने ले लिया यहाँ पर 60 डिग्री, ठीक है, 90 डिग्री से कम है, ठीक है, तो दूसरा कोण कौन सा होगा? तो जब एक न्यून कोण है तो दूसरा अधिक कोण होगा। देखिए ये 60 डिग्री है तो दूसरा क्या होगा? 120 डिग्री होगा, तभी इन दोनों को जोड़ेंगे तो 180 डिग्री आ रहा है। अब 120 डिग्री क्या है? 90 डिग्री से बड़ा, मतलब कि अधिक कोण है। तो जब दो कोणों का जोड़ 180 डिग्री आ रहा है और उनमें से एक न्यून कोण है तो दूसरा अधिक कोण होना चाहिए। तो आंसर होगा अधिक कोण। तो ये था क्वेश्चन नंबर सेवन। आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर सिक्स और सेवन सोल्व करा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe. Thank you.